देखिए, जय हिंद, नमस्कार। इस समय जो सबसे ट्रेंडिंग समस्याएं हैं, सबसे बड़े प्रश्न आ रहे हैं, सबसे ज़्यादा confusion की स्थितियां बनी हुई हैं, वो graduation second year third year के फॉर्म को लेकर के, examination form को लेकर के बनी हुई है। तो मैं इस video में आपके सारे confusion, सारे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन एक ही video में पाँच मिनट में दे देने वाला हूं, ताकि आपको अब और कोई confusion ना रह जाए और आपके प्रश्न एक ही video में सारे के सारे उत्तर मिल जाएं। देखिए, अभी दो तीन प्रकार के स्टूडेंट्स हो चुके हैं और इस विशेष रूप से जो confusion हो रही है, जो English के स्टूडेंट हैं, यानी कि ऐसे स्टूडेंट जिनका second year में English है, उनको हो रही है, क्योंकि वहाँ वेबसाइट पर पेपर का नाम गलत दिखाया जा रहा है। ठीक है, तो सारे सवालों का एक ही video में जवाब दे देते हैं। अब पहला सवाल वो लेते हैं कि एक बार पहले भी examination form open हुआ था, कुछ स्टूडेंट्स वहाँ पर फॉर्म भर चुके थे, तो उनके लिए सिंपल सा है कि अगर आप उस समय फॉर्म भर चुके थे, प्रिंट आउट ले चुके हैं, तब आप उस प्रिंट आउट को ले जा कर के विश्वविद्यालय में जहां सबमिट करना है वहां आप सबमिट कर दीजिए। सिंपल सा, सबमिट कर चुके हैं, देन आप एंजॉय करिए। अब पहले वाले स्टूडेंट्स में दो दूसरे प्रकार के स्टूडेंट वो हैं जिन्होंने फॉर्म भरा था, सबमिट किया था, प्रिंट आउट नहीं ले पाए थे। ठीक है, उनके लिए क्या करना है कि भैया पहले चीज़ तो एक प्रिंट फॉर्म का ऑप्शन है आपकी वेबसाइट पर, वहाँ जा कर के आप देख लो, आपका फॉर्म प्रिंट हो जाएगा। नहीं होता है देन उस कंडीशन में आपको कंप्यूटर सेल जाना होगा। विश्वविद्यालय में जो कंप्यूटर सेल है वहाँ जा कर के आप एप्लीकेशन देंगे, आपकी समस्या दूर हो जाएगी। उनमें भी तीसरे प्रकार के स्टूडेंट वो हैं जिनके फॉर्म में कोई गलती हो गई है, कोई डिटेल गलत हो गई है, सब्जेक्ट गलत हो गया है या अन्य कुछ, तो उसके लिए भी आपकी प्रक्रिया वही है कि आप कंप्यूटर सेल में जा कर के एक एप्लीकेशन देंगे, वहाँ से आपकी समस्या का समाधान कर दिया जाएगा। तो ये तो हो गए वो जो पहले फॉर्म भर चुके हैं। अब बात करते हैं फिर से सत्रह तारीख से जो फॉर्म ओपन हुआ है तब तक जो नहीं भरे थे उनकी बात। उनमें भी अब दो प्रकार के स्टूडेंट हो गए। एक वो जो अभी फॉर्म भर चुके हैं, ठीक है, तो जो फॉर्म भर चुके हैं उनके साथ भी दो ही स्थितियां हो सकती हैं। फॉर्म भर चुके हैं, सबमिट कर चुके हैं, आप लोगों को प्रिंट आउट मिल गया है, आप उस प्रिंट आउट को विश्वविद्यालय में सबमिट कर दें, आपका काम खत्म। दूसरे वो हैं जिनके फॉर्म की स्थिति है कि प्रिंट आउट नहीं ले पाए हैं या उसमें कोई गलती हो गई है, सब्जेक्ट की दिक्कत है, फॉर्म ऑलरेडी सबमिटेड दिखा रहा है, तो इन सारी स्थितियों का एक ही निदान है कि आप कंप्यूटर सेल जाएंगे, वहाँ अपनी समस्या से संबंधित एप्लीकेशन देंगे, वहाँ से एक से दो दिन में आपकी समस्या का समाधान कर दिया जाएगा। उसके बाद आप आगे की प्रक्रिया कर लेंगे।
अब बात करते हैं वो स्टूडेंट्स जिनका इंग्लिश है और जिन्होंने फॉर्म नहीं सबमिट किया है, जिनका कहना है कि सब्जेक्ट का पेपर गलत है। पहली चीज़ कि पेपर वहाँ पर गलत दिखा रहा है, इसके संबंध में मैंने वहाँ बात की। तो आप इस स्थिति में भी जो फॉर्म भर चुके हैं या भर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, वो उनकी अपनी टेक्निकल एरर है, वहाँ पर अपडेट नहीं कर पाए तो वो कर देंगे। डिपार्टमेंट से भेज दिया गया है सब्जेक्ट का सही नाम, पेपर का सही नाम। उम्मीद है कि जल्दी ही अपडेट हो जाए। अभी 15 मार्च तक आपके पास फॉर्म भरने का समय है, आपने अभी तक नहीं भरा है तो थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए, जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप आराम से 28 फरवरी 1 मार्च तक इंतज़ार कर लीजिए। 1 मार्च, 2 मार्च, मार्च फर्स्ट वीक में 15 तक डेट है, तो आप कोशिश करिए कि 7 मार्च तक अपना फॉर्म फिल कर लीजिए, ठीक है। अगर अपडेट नहीं होता है पेपर तब भी आप 7 मार्च तक अपना फॉर्म फिल करके, सबमिट करके और ले जा करके विश्वविद्यालय में जमा कर दीजिएगा, ठीक है। उसमें आपकी कोई दिक्कत नहीं है, वो विश्वविद्यालय की गलती है, अपडेट नहीं कर पाए हैं पेपर तो वो लोग अपडेट कर देंगे। कुल मिलाकर के यही इतनी कन्फ्यूजन्स, यही इतने प्रश्न थे, ठीक है जी, जो बार-बार हमसे पूछे जा रहे थे। एक बात मैं और बताना चाहूँगा, फॉर्म भरते समय पूरी तरह से सावधानी रखें। खुद से भर रहे हैं तो कोशिश करिए कि लैपटॉप पर भरें, क्योंकि वहाँ गलती होने की संभावना कम होती, क्योंकि स्क्रीन बड़ा होता है। अगर फ़ोन पर भर रहे हैं तो एक्स्ट्रा सावधान रहें ताकि गलती ना हो। भरते समय दूसरों से भरवा रहे हैं, साइबर कैफ़े से भरवा रहे हैं, तो वहाँ भी डिटेल को दु-, अ, कम से कम एक बार दो बार पढ़ करके वेरीफाई कर लें कि आपके नाम की, पिताजी के नाम की जो भी स्पेलिंग्स हैं वो सारी की सारी सही हैं, जो सब्जेक्ट आपने लिए हैं वही भरे गए हैं, पेपर सही तरीके से सेलेक्ट किया गया है, आपका आधार नंबर सही है, आपका मोबाइल नंबर सही है, ये जो सारी डिटेल्स हैं, हाँ साथ में आपका जो मीडियम ऑफ एग्ज़ामिनेशन है वो भी सही है। तो इतना कुछ आप देखने के बाद, फिर से रीचेक करने के बाद तब फाइनल सबमिट करिए फॉर्म को, और अन्य किसी प्रकार की विसंगति, कोई confusion नहीं है। अभी 15 मार्च तक आपके पास समय है, आराम से समय ले करके फॉर्म को भर लीजिए और किसी प्रकार से कंफ्यूज ना रहिए। आप जैसा पेपर का नाम दिख रहा है, अ, ड्रामा 2 पोएट्री 1, वैसा भी आप फिल कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, या जो फिल कर चुके हैं उनको भी कोई दिक्कत नहीं है, आप परेशान ना हो, ठीक है। अभी आपके पास समय है 15 मार्च तक का, अभी आज 20 तारीख है, ठीक है, 10 दिन फरवरी में है, 15 दिन मार्च में है। आराम से 2 4 6 दिन इंतज़ार कर लीजिए। अगर विश्वविद्यालय से सही हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं सही होता है तो उस कंडीशन में आप अपना फॉर्म भर दीजिए। बस इतना ही बताना था। मिलेंगे नए video में नई जानकारी के साथ। Jay Hind.